प्रतियक परश्रों की तरहा इस वर्ष भी पेनखंडा पट्टी के ग्राम सीलंग में रमान का आज़ुन किया गया वर्ष के बिसाख महा में ग्राम सीलंग की सियुक्त पंशाद इस मेले का आज़ुन करती है बिसाख महा की सक्रानती से इस मेले की शुरुवात होती है और विभिन चर्णोमी भूमियाल देवता की पूजा और हर दिन चावल से बने भात का भूग लगा जाता है जिसमें गाओं के प्रतिक परिवार पूजा में समलित होती है अधा इस मेले का समापन सांस्क्रितिक विरासत रमान के साथ होता है रमान मेले की तिथी ग्राम पंचाथ की सयुक्त बैठक में निकाले जाती है और पंचाय द्वारा ऐसे दिन और बार को तेया किया जाता है जिसमें दिन महीने का बेजोर दिन गते और बार रविवार या बुधार हो इसी कर्म में इस साल पंचायत ने ग्यारा करते बेशाक रविवार का समय निकाला है रमान मेला पेन खंडे की पौरानिक संस्क्रतिक विरासत ही नहीं बलकी यहां की प्राचिन जीवन परदती है लोग की सांस्कृती है शेत्र के ही नहीं बलकी दो दराज के लोग इस मेले को देखने गाउं में आते हैं और स्थाने देवी देटा भूमियाल से प्रात्ना करते हैं कि साल में उने वाली फसल अच्छी हूँ और इस पर किसी प्रकार का देवी खत्रा पैटा ना हूँ रमान मेले में मुख्यता गणीश, राम लक्षमन, सीता और हनुमान धोल की, 18 तालोपन व्रत्य सुर्य, कानूर इश्वर, गाना गानी, मालमल युद्यन व्रत्य होता है तथा चोर का पात्र सब का मनुरंजिन करता है अतने भुमियाल देता प्रकट होते हैं और मेले में आएं सभी भक्तों को आशिवाद दे कर साल भर के लिए अपने मूल स्थान में विराज़मान हो जाते हैं कि जिती हाँ ऌत्यों फड़ को खुटमाव सेथे बस्तोर भोसी है कि शो सिंह के रष्ष कर दो कर दो कर दो मेला में हर सांट होता रहता है व्यूंड पर इसमें सब मेला पुरा सयों करती है और बहुत अच्छा मनाये जाता है हैं आटार शांगी इंदेर साकैंगे गिश्ट कर दिन मेला कंते हैं उसकी निर नार्या मलाभ जोंदा पंद्रा दिनी 2 ब जाना आटाए रहा था घूर कर दें मेरा है तोर फ्रम देखाय जाता है अदो है यहरो दिन मेला दोज कर आदार पाना दोजिता समय इसकार नार मेला कर दो कर दो कर दो कर दो